आपने कैरम वाला गेम तो खेला ही होगा। एक गुलाबी रानी, उसके पीछे काले पीले आशिक जो खुद को कुर्बान करके बस रानी को जीतने की कोशिश करते रहते हैं। निशाना सही लगा तो रानी को साथ लेकर जाइए, वरना गड्ढे में गिरकर फाउल हो जाता है। आसान भाषा में बोलूँ तो एक तरफा प्यार की सच्ची निशानी, जिसमें बिना रानी को खबर लगे ही उसके आशिक अनेक दुश्मनों से लड़कर अपनी जान पे खेल जाते हैं। अब सोचिए ये कैरम अगर असली दुनिया की शक्ल ओढ़ ले और रानी को पाने के लालच में एक इंसान दूसरे इंसान की जान का दुश्मन बन जाए तो खेल कितना मजेदार होगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Deeksha, welcome to filmi review of Chaman Bahaar. सबसे पहले सबसे जरूरी बात, फिल्म को आप netflix पे देख सकते हो। बस दो घंटे इंतजार करिए, उसके बाद कैरम की बाजी कौन जीता कौन हारा सारे राज आपके सामने आ जाएंगे। फैमिली के साथ बिल्कुल देख सकते हो। बस दो तीन गालियां हैं जिनका इस्तेमाल वैसे तो हम अपने जिगरी दोस्तों को सम्मान देने के लिए करते हैं, लेकिन घर वालों को इनके पीछे छुपी इश्क मोहब्बत के बारे में कौन समझाए। इस बार कहानी छत्तीसगढ़ के एक छोटे से टाउन में शुरू होती है, जहाँ पे बिल्लू एक पान की दुकान चलाकर पूरे एरिया में अपनी एक अलग पहचान बनाने के सपने देख रहे हैं। दुकान का नाम कहने के लिए तो chaman bahar है, लेकिन इन दोनों शब्दों की कमी बिल्लू के चेहरे पे साफ नजर आ जाती है। शहर से बाहर होने की वजह से पूरे दिन में मुश्किल से एक दो ग्राहक प्रकट हो जाएं तो चमत्कार मान लीजिए। लेकिन फिर बाजी पलटती है और एक बड़े अधिकारी का ट्रांसफर बिल्लू के सामने वाले मकान में हो जाता है, जिसमें वो अपने परिवार को लेकर जिंदगी बिताने चले आते हैं। बस इस परिवार में मौजूद रिंकू ननोरिया नाम की सुंदर कन्या बिल्लू की किस्मत में साक्षात लक्ष्मी बनकर प्रकट होती हैं। इनकी खूबसूरती पर लट्टू शहर के नौजवान लड़के शहर के पीछे मधुमक्खी की तरह भिनभिनाते हुए बिल्लू की दुकान से चिपक जाते हैं। किसी जमाने में गरीबी और खालीपन से भरपूर बिल्लू की दुकान अब पूरे एरिया में सबसे चहल पहल वाला अड्डा बन जाता है, जहां पे स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे से लेकर शहर के दमदार नेताजी हर कोई खिंचा चला आता है। कहानी में ट्विस्ट आता है जब धंधे के फायदे के नशे में चूर बिल्लू धीरे धीरे खुद लड़की की सुंदरता के शिकार होने लगते हैं और चोरी चोरी चुपके चुपके उसको पाने के लालच में दुकान का सत्यानाश होने लगता है। क्या एक अनार सौ बीमार वाली कहावत से आगे बढ़कर रिंकू को पाने का बिल्लू का सपना कभी सच हो पाएगा, या फिर तगड़े कॉम्पिटिशन के बीच में बाजी हाथ से निकल जाएगी? क्या बिल्लू की दुकान शहर की चमक धमक में कहीं पीछे गुम हो जाएगी, या फिर एक ऐसे रेवोल्यूशन की शुरुआत होने वाली है जिसके बारे में टीवी और अखबार में खबरें छपने वाली हैं? सारे जवाब मिलेंगे chaman bahar में। देखो, फिल्म को खास बनाता है इसका हंड्रेड परसेंट रियलिस्टिक कंटेंट, जिसका फिल्मी दुनिया से कोई लेना देना नहीं है। ऐसा लगता है जैसे मानो किसी पड़ोस के गांव का किस्सा लाइव हमारी आंखों के सामने चल रहा है। कोई चमक धमक नहीं, कोई रंग बिरंगे भारी भरकम सेट्स नहीं और ना ही अमीरी को शो ऑफ करने वाली जबरदस्ती की टंटेबाजी। chaman bahar आम आदमी की कहानी को एकदम खास तरीके से प्रेजेंट करती है। और क्लाइमेक्स में जिस तरह फिल्म का कनेक्शन रियल लाइफ में हुई बेवफाई की एक घटना के साथ जोड़ा गया है, वो फिल्म का एक्स फैक्टर साबित होती है। एक नॉर्मल सी कहानी को असरदार बनाकर हमारे दिल पे मार देती है। इस फिल्म की जितनी जरूरत सिनेमा के दीवानों को है, उससे कई गुना बॉलीवुड के पढ़े लिखे गवारों को है, जो पूरा पैसा सिर्फ स्टार्स के मेकअप और कपड़ों पे खर्च कर देते हैं। chaman bahar उसके उल्टा जाकर सिर्फ कहानी और डायलॉग्स में पूरी जान डाल देती है। जितना पैसा karan johar अपने दोस्तों के बच्चों को प्रमोट करने में खर्च करते हैं, उतने में तो chaman bahar जैसी दो तीन फिल्में बनकर तैयार हो सकती हैं, लेकिन ये एक फिल्म ही करण साहब के पूरे करियर पे भारी पड़ जाएगी। जिस तरीके से फिल्म में jeetu bhaiya के टैलेंट की आंधी चली है, उसमें karan johar के स्टूडेंट से लेकर भाईजान के जिगरी दोस्तों के बच्चे हर कोई दूर उड़कर कहीं दूसरे देश पहुंच जाएंगे जहाँ पे फिल्मों में काम करने के लिए सरनेम नहीं एक्टिंग स्किल्स की जरूरत पड़ती है। jeetu bhaiya ने बिल्लू के किरदार को कहानी से बाहर खींचकर हमारी जिंदगी में शामिल कर दिया है। शेव कराते वक्त जिलेट बोलने का तरीका हो या फिर लड़कों को भगाने के लिए मोटा लट उठाकर खदेड़ना, हर चीज दस हजार परसेंट परफेक्शन के साथ पूरी की गई है। ऊपर से फिल्म में पान का रेफरेंस देकर सोनू निगम की आवाज में जो दिल को छलनी करने वाला गाना सुनने को मिलता है, वो बॉलीवुड में मौजूद अच्छे म्यूजिक की कमी को काफी हद तक भरने की कोशिश करता है। एक युद्ध वाला गीत भी है जो आपके अंदर के आशिक को नींद से जगा देगा। तारीफ करनी होगी फिल्म के मेकर्स की, जिन्होंने टोबैको और इश्क दोनों सेहत के लिए हानिकारक जैसे गहराई वाले डायलॉग्स या फिर एक तरफा प्यार में किसी आशिक के पूरी तरह बर्बाद होकर आबाद होने की हकीकत हर छोटी बड़ी चीज को चालाकी से फिल्म में घुसा दिया है। एक छुपा हुआ सरप्राइज भी है जिसमें शेक्सपियर की नॉवल मैकबेथ से इंस्पायर होकर बनी फिल्म मकबूल से मिलते जुलते हुए दो इंटरेस्टिंग कैरेक्टर्स को भी जोड़ा गया है, जो अक्सर फिल्म में छोटी सी चिंगारी को घी डालकर आग बनाने का काम करते हैं। कोटा फैक्ट्री वाले आलम खान नेताजी बनकर कम टाइम में ही एक्टिंग में अपनी जबरदस्त पकड़ का सबूत देते हैं। अश्विनी कुमार बिना ज्यादा कुछ बोले ही आपको खूब डराते हैं और योगेंद्र सर की तो बात ही अलग है जो हर फिल्म में अपनी छाप जरूर छोड़ देते हैं। बस छोटी सी शिकायत फिल्म की लीड फीमेल कैरेक्टर से है, जिनको एक डायलॉग तक नसीब नहीं हुआ। उनकी आवाज कैसी है तो छोड़िए, है भी या नहीं इस राज के ऊपर से पर्दा उठाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। वैसे रितिका मैडम की तो आदत ही है पीछे बजते हुए म्यूजिक के सामने खड़े होकर बिना कुछ बोले ही लोगों को अपनी खूबसूरती से घायल करना। अरे टिकटॉक स्टार है ना, आप तो जानते ही हो ये लोग अपनी असली आवाज का इस्तेमाल बड़ी कंजूसी से करते हैं। तो यार कम शब्दों में बोलूँ तो chaman bahaar जैसी स्मॉल बजट फिल्म बॉलीवुड के सो कॉल्ड ठेकेदारों के मुंह पे जोरदार तमाचे की तरह है। इसमें आवाज तो नहीं होती लेकिन बर्बादी की गारंटी हंड्रेड परसेंट होती है। फिल्म देखिए, वादा करती हूँ इसकी सादगी और खूबसूरती आपकी जिंदगी में रंग घोल देगी। मेरी तरफ से chaman bahaar को पाँच में से साढ़े तीन स्टार्स, एक स्टार फिल्म के सच्चे और रियल कंटेंट के लिए, एक स्टार दिल पे हमला करने वाले डायलॉग्स के लिए, एक स्टार jeetu bhaiya के हीरे से भी ज्यादा चमकदार एक्टिंग परफॉर्मेंस के लिए और हाफ स्टार फिल्म में चालाकी से डाले गए शेक्सपियर फ्लेवर के लिए। बात करूं नेगेटिव्स की तो एक स्टार कटेगा रितिका और jeetu bhaiya के बीच केमिस्ट्री देखने का मौका हमारे हाथों से छीनने के लिए और हाफ स्टार थोड़े से कमजोर स्क्रीन प्ले के लिए। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.